ये गाईस कैसे आप लोग आई हो कि आप सभी लोग ठीक होंगे दूस्तो अगर आप लोग भी तैयारी कर रहे हैं इंडिये के लिए तो आपके लिए सबसे बिस्ट बैच आ चुकी है और देखिए ये क्रैस कोर्स आप सभी का बैच है सेरसा करके बैच है बहुत बढ़िया बैच है इंडिया के बैच के साथ ये बैच को तयार किया गया है जो कि ये बैच आपका 22 सब्सक्राइब कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा एक और बैच है अगर आप लोग चाहें तो कैसे करना है सबसे पहला आपको गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर ऐसे आपको आजाएग इंटर्फेश दिखेगा तो आपको अप सेलेक्ट करना है कि कितने महीने गई एक महीने तीन महीने चे महीने चौबिस जो भी मन करें उसके बाद कोट डाल दीजेगा जीसरेटी 10 तेन परशन डिसकाउंट के लिए अब जैसे कोट डाल दीजेगा इस तरह आपका फाइनल प्राइस पर जाएगा जै Hello Friends कैसे हैं आप लोग I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे तो मेरा नाम है महेश और आप देख रहे हैं हमारी YouTube चैनल ग्यान जोती आसिस टूटोरियल तो दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं Maybe Air Force AMR SSR AA से related GK के Most Important Questions जो आपकी exam के लिए बिलकुल important होंगे ठीक है तो चलिए शुरू करने से पहले मैं आपको इवदा दू कि अगर आप इस वीडियो की पूरी PDF डाउलोड करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो के description वक्ष में Telegram और Instagram दोनों का link दे दिया गया है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा Telegram चैनल जोईन करना है और वहां से सारे वीड option दियेंगे option A भागवान विश्नु को option B जैन तिर्थकर को option C भागवान शियुजी को और option B भागवान बुद्ध को तो यहां पर इस question का right answer क्या हो जाएगा option number B हो जाएगा question number 2 आपके screen को पने के दिल्ली इस्थित lotus temple किस धर्म से संबन्दी थे आपको नीचे में चार option दियेगे option A बहाई option B पारसी option C यहुदी और option D हिंदू तो यहां पर इस question का right answer क्या हो जाएगा option number A हो जाएगा यनि बहाई हो जाएगा ठीक है जो दिल्ली में स्थित आपको lotus first temple है वो किस धर्म से संबन्दी थे तो वो आपको बहाई से संबन्दी थे तो यह आपको याद रखने होंगे और यह सारे question आपको previous question है ठीक है तो बिल्कुल याद रखना होगा आपको आगे बढ़ते हैं हमारे पास three number question question number three आपके screen को पर यह हैं और यह भी question बिल्कुल important ह question number three प्रशिद तिरपाल मंदिर कहां अवस्थित है? option A में है हमपी, option B चितंबरम, option C भद्रा चलम और option D इन में से कोई नहीं तो यहाँ पे भी question का right answer option number A ही हो जाएगा निका हो जाएगा हमपी हो जाएगा right answer जो प्रशिद तिरपाल मंदिर है वो आपको हमपी में इस्थ ठीक है? आगे बढ़ते हैं हमारे पास four number question, question number four आपके screen को परहे के मामा भाजा का मंदिर कहां परिस्थित है? option A बारशूर, option B रतनपूर, option C में है औरंग, option D ताला, तो question number 4 का right answer क्या हो जाएगा? option number A ही हो जाएगा, A में हमारे पास क्या है? बारशूर हो जाएगा right answer ठी ठीक है? जो मामा भाजा का मंदिर है, वो कहां परिस्थित है? तो ये आपको बारशूर में इस्थित है, ठीक है? आगे बढ़ते हमारे पास five number question, question number five आपके screen को परहे कि ऐसा कौन सा राज्ज है? जिसके अधिकान से निवासी इसाई है? option A में है मणीपूर, option B अरुड़ा चल परदेश, option C त्रुपूरा, option D तमिल नाडू, तो यहाँ पर भी इस question का राइट एंसर क्या हो जाएगा? option number A हो जाएगा, क्या हो जाएगा? मड़ीपूर हो जाएगा राइट एंसर, ठीक है? यानि जो ऐसा कौन सा राज्ज है? जिसके अधिकान से निवासी इसाई है जो इसाई धर्म के लोग है, वो सबसे ज़्यादा मड़ीपूर में हिस्सित है, ठीक है? तो यह आपको यहाँ पर याद रखना होगा, आगे बढ़ते हैं हमारे पस six number question, question number six आपके screen कुपन है कि gateway of India कहां अवस्तित है? option A में है मुंबई, option B नई दिल्ली, option C बैंगलोर, option D कुलकत्ता, अगर आपको इस सारे question का answer पता है, तो आप comment box पर जरूर comment किज़ेगा, ठीक है? ताकि मुझे भी पता चलेगा कि आप लोग कितने तयारी में है, ठीक है? question हमारे पस क्या है? gateway of India कहां अवस्तित है? तो इसका right answer हो जाएगा, option number A हो जाएगा, यह नहीं कुलकत्ता में इस्तित है, ठीक है? आगे बढ़ते हमारे पास seven number question, question number seven आपके screen को पर है कि बिश्व विख्यात, rock garden कहां इस्तिते थे, बिश्व विख्यात, यह पूरे वर्ल्ड की विख्यात है, यह rock garden, जो कहां पर इस्तित थे, तो यह आपको कहां पर इस्तित थे, तो इ यह बिश्व विख्यात, जो rock garden है, यह आपको कुलकत्ता में नहीं, बलकि यह आपको यहाँ पर चंडी गड़ मिश्तित थे, ठीक है? यह सौरी यह गलत अंसर हो गया, यह आपको चंडी गड़ मिश्तित थे, ठीक है? तो आगे बढ़ते हैं, आगे लाशवाल हमारे पास eight number question, question number eight आपके screen के उपर है कि बुलंद दरवाजा का निर्मार किस ने बनवाई? option A, अकबर, option B, जहाँगीर, option C, साह जहाँ, और option D, और N, जेब, तो question number eight का right answer क्या हो जाएगा? option number A ही हो जाएगा, A में क्या है? अकबर हो जाएगा right answer, ठीक है? आगे बढ़ते हैं, हमारे screen के उपर हैं कि दिल्ली इस्थित, लाल किला का निर्मार किस ने कराया? यही सवाल आपके exam में बार बार पूछा जा रहा है, तो यह सब सवालों का आपको बिल्कुल याद रखना होगा, ठीक है? सवाल में कोई दम नहीं है, लेकिन जो आपको option है, option में बाबर है, हुमाय यह क्या option है, तो यह जो है, आपको यहाँ पर याद रखना होगा, ठीक है? तो सवाल में कोई दम नहीं है, सवाल यह कि दिल्ली में जो इस्थित लाल किला है, उसका निर्मार किस ने कराया था? क्योंकि लाल किला आप सभी लोगों ने जानते हैं, लाल किला कहां पर सवाल हमारे पास क्या है, कि लाल किला का निर्मार किसने कराया था, तो इसका right answer हो जाएगा, option number C हो जाएगा, C में हमारे पास क्या है? साह जहां हो जाएगा, right answer, ठीक है? जो लाल किला दिल्ली में इस्थे थे, उसका जो निर्मार का रहे है, वो साह जहां नहीं करवाय था राइट एंसर option number C हो जाएगा आगे बढ़ते हैं हमारे पास 10 number question question number 10 आपके screen को पर है कि कौन सा अस्थान भारत का स्विर्जर लेंड कहलाता है यह सारे ही question आपके exam के point of view से बहुत ही important question है तो इसको आपको बिल्कुल लट्टा मार लेना होगा ठीक है कौन सा अस्थान जो भारत का स्विर्जर लेंड कहलाता है option A कोडांगू, option B में है बोरांग, option C कोशानी और option D उटी तो यहाँ पर इस question का right answer option number C हो जाएगा क्या हो जाएगा? C हो जाएगा right answer ठीक है? कौशानी हो जाएगा right answer जो भारत का स्विर्जर लेंड कहलाता है यह आपको यहाँ पर याद रखना होगा, ठीक है? अब आगे बढ़ते हैं हमारे पास 11 number question और यह सारे question आपको बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से देखना होगा, ठीक है? 11 number question ध्यान से देखेंगे right answer के हो जाएगा option number D हो जाएगा, ठीक है? और इसमें आपको confuse नहीं होना है क्योंकि जो राष्ट्री विज्ञान दिवर्ष है यह तो मनाया जाता है आपको 28 फरवरी को कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को मनाया जाता है राष्ट्री विज्ञान दिवर्ष, ठीक है? इस बर जो यह दिवस मनाया जाए थी, इसकी थीम थी, Science for and with Society, तो थीम भी आपको यहाँ पर याद रखना होगा, ठीक है? अब यहाँ पर दूसरी option को discuss कर लेते हैं, तो दूसरी option में हमारे पास जो 5 नॉमबर है, तो 5 नॉमबर को मनाया जाए हमारे पास World Tsunami Awareness Day क्या? यह आपको 7 नॉमबर को मनाया गया है, जबकि 9 नॉमबर को मनाया गया है Legal Service Day, कौन सा दिवस? Legal Service Day, यह आपको 9 नॉमबर को मनाया गया है, तो यह सारे आपको यहाँ पर याद रखना होगा, ठीक है? अब आगी बढ़ते हैं हमारे पास 12 नंबर प्रश्न, प्रश्न संख्य यह भी हाली में, यह जो question है यह आपको बिलकुल important है, क्योंकि जो exam है, जिस तरह से आपको paper आप पूछा जाता है current का, वो उसमें सारे question क्या होते हैं, सारे previous नहीं होते हैं, बलकि जो current का सवाल होता है, आपको 6 महीने के अंदर के सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है? तो आप महीला को 50% आरक्षण देने का विधेक पारित हुआ है, तो देखिए, अभी हाल ही में हरियाना ने ग्रैमरी नेकावे में महीलाओं को 50% आरक्षण देने का विधेक पारित किया गया है, किसके दोरा हरियाना गौवर्मेंट के दोरा, तो हम यहाँ पे हम बात करेंगे, सब मी मोबाइल एपल भी लॉंच किया गया है तो ये भी आपको यहाँ पर याद रखना होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं हमारे पास 13 यानी 13 नंबर प्रश्ण प्रश्ण संग्या 13 आपके स्क्रिन को पढ़े कि पकेट टाइगर रिजर्व किस राज्य में इसे थे ये भी सवाल आपके एक्जाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट कोशन है ठीक है तो ये इस थे और रुडाचल परदिश में कहां पर इस थे और रुडाचल परदिश इस थे राइट एंसर और ये जो पकेट टाइगर रिजर्व है ये चर्श में क्यों है तो आपने जो ग्रिन सैनिकों को कोविड 19 के खिलाफ बिमार यानि जो होता है बीमा कवर कराने के लिए जो बीमा होता है उसको प्रदान करने के लिए पुरवतर छेतर का जो पहला रि जर्व ये स्थित है अरुडाचल परदिश में तो हम यहाँ पर अरुडाचल परदिश के बारे में जेक्स कर लेते हैं ठीक है तो अरुडाचल परदिश के राजधानी क्या है राजधानी है इटा नगर अरुडाचल परदिश की राजधानी है मुख्य बंतरी है पेमा ख प्रश्ण संक्या 14 आपके स्क्रेंड को पर है कि हाली में mcc foundation के संदक्षन कौन बने हैं तो देखिए mcc के नए संदक्षन या भी हाली में बन गये हैं West Indies के Michael Holding कौन बने हैं West Indies के Michael Holding बन गये हैं तो यह आपको याद रखना होगा और इसी के संदक्षक बनाएगा है Michael Holding को ठीक आगे बढ़ते हैं हमारे पास 15 एंदी 15 नंबर कोश्चन कोश्चन नंबर 15 आपके स्क्रेंड को पर है कि भारत के सबसे लंबे शिंगल लेन मोटरेबल स्पेस शन जो ब्रिज है जिसका नाम क्या है डोबरा चांडी इसका उधगाटन किस राज्जी में किया गया है तो दे उत्राखंड के जो टिहरी गढ़वाल जीले में इस स्पेस स्टीन ब्रिज इसका उधगाटन किया गया है और उत्राखंड के मुख्यमंत्री कौन है तो यहीं त्रिवेंदर शिंगरावत और इन्हें के द्वारा ये टोटल 725 मेटर लंबा कितने 725 मेटर लंबा पूल है जो की 2.95 करोन रुपय की लागत से तयार किया गया है अब यहाँ पर हम उत्राखंड के बारे में डिस्कस करेंगे तो उत्राखंड की राजधानी क्या है तो उत्राखंड की राजधानी है देरादुन मुक्यमंत्री है त्रिवंदर शिंगरावत राजजिपाल है बेबी या निमोर्या और देखी जो उत्रागंड ने ये किर्शी भूमी को पट्टे पर देने वाला भारत का ये पहला राज्य भी बना है तो ये भी आपको यहाँ पर यातर रखना होगा ठीक है उत्राखंड से रिल्डेट सारे एक्स्टा फ्यार्ट आपको यहाँ पर नोट कर ल वाल है ठीक है तो सवाल हमारे पास क्या है कि हाली में रमेस लक्ष्वी नरायन को किस बैंक का सुचना अधिकारी निउक्त किया गया है तो ये अभी हाली में बन गये है HDFC बैंक के सुचना अधिकारी बन गये है अब यहाँ ते हम HDFC बैंक के बारे में डिस्कस करें तो इस 1994 में इसके स्थापना की गई थी और इसका हेड क्वाट अरब को मुंबई महरास्ट्र में इस दी थे ठीक है और परजेंट टाइम में इसके नए सीयो कौन है तो यह अभी हाली में बनाये गए शर्षिधर जगदीशन तो यह भी आपको यहाँ पर नोट कर लेना होगा ठीक ह आगे बढ़ते हैं हमारे पास 17 यहनी 17 नंबर प्रश्ण प्रश्ण संग्या 17 आपके स्क्रेन को परेगे हाली में ट्रांसजेंडर्स पर आपको रसाथी उपन्यास किसके द्वारा लिखी गई है तो देखें ट्रांसजेंडर्स पर अधारित यह किताब जिसका नाम क्या है द्अनबर प्रश्ण संग्या 18 आपके स्क्रेन को परेगे हाली में कौन भारती है राजनेक संजुक्त राश्टर किसलाकार शामीती में शामिल हुए है तो देखे यह जो है यह सवाल यह सवाल आपको ऐसे तो आपको पॉलिटिकल साइन्स से रिलेटेड है लेकिं कुछ भी रही क्योंकि ये करेंट का भी सवाल है ठीक है तो यूनाइटे डेशन के सलाकार समीती में ये अभी हाली में शामिल की गई है विदीशा मैत्रा को किसको विदीशा मैत्रा को राइट एंसर अप्शन न यून के बारे में यानि कि यूनाइटे डेशन के बारे में हिंदी में कहते हैं संजुक्त रास्ट ठीक है तो इसकी जो अस्थापना हुई थी वह हुई थी 24 अक्तूबर 1945 में इसकी हेड़पार आपको निव एर मिस्ती थे और वरतमान में जो इसका अध्यक्ष है यह एं 19 नमर प्रश्न प्रश्न संग्या 19 भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो इसको आपको यहां पर ध्यान से देखना होगा ठीक है प्रश्न संग्या 19 आपके स्क्रिन को परे कि किस राज्य में इस साल हॉर्णीबल फैस्टिवल वर्शुली मनाया जाएगा यह सवाल क्या है क इसको भी आपको यहां पर ध्यान से रखना होगा ठीक है तो देखिए कोबिट 19 की कारण यह वर्शुली मनाया जाएगा नागा लेंड में काप बनाया जाएगा नागा लेंड में मनाया जाएगा ठीक है तो देखिए बहुत ही आपको इंपॉर्टेंट यहां पर फैस्ट जो कि मैना जाता है नागा लेंड में यह आपको यहाँ पर याद रखना होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं हमारे पास 20 नंबर प्रश्ण प्रश्ण संग्या 20 आपके स्क्रेंड को परें कि हाली में किस भारती फेल्म को टोक्यो फैस्टिबल में एंट्री मिली है यह भी सवाल पर पढ़के आपको बता दे रहे हैं इसका नाम क्या है नाम है कार खीनी खांची वारी एसेंजो ऑन ए रोड ट्रिप यह इस फेल्म को टोक्यो में फैस्टिबल में एंट्री मिल गई है तो यह आपको यहाँ पर याद रखना होगा ठीक है तो आपको यह साब यह सारे ची यह आगे बढ़ने से सवाल हमारा पास क्या हो गया यहीं पर एंड हो गया क्योंकि आज हम सिर्फ 20 सवाल जो जीके कि 20 ही सवाल आपको लेके क्या आते हैं तो 20 ही सवाल आजके यह लास्ट होगे ठीक है तो आज के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा ह अग्यू